व्रत के दिनों में अगर आपको भी चाय के साथ कुछ ना कुछ खाने के लिए चाहिए होता है तो फिर ये रेसिपी सिर्फ आप ही के लिए है। आज हम बनाने जा रहे हैं sabudana namkeen. एक बार बनाइए, महीने भर तक खाइए। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने ले लिए हैं तीन कच्चे आलू। इन्हें छील कर हमने पाँच मिनट के लिए पानी में डालकर रख दिया था। अब हम इन्हें स्लाइस करेंगे, जैसे कि हम चिप्स बनाते टाइम इस सांचे को यूज़ करते हैं, बिल्कुल वैसे ही हम आलूओं को स्लाइस कर देंगे और डायरेक्ट पानी में ही हम इन्हें डालते जाएंगे ताकि ये काले ना पड़े। अगर आपके पास में ये सांचा नहीं है तो फिर आप चाकू की हेल्प से भी इन्हें पतला पतला काट सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, ये देखिए पाँच पाँच छः छः इस तरीके से हम आलू के स्लाइसेस ले लेंगे और उन्हें हम काटना शुरू करेंगे। आप चाहें तो इन्हें ऐसे भी छोड़ सकते हैं जैसा चिप्स हम लोग खाते हैं व्रत में, बिल्कुल वैसे चिप्स बन जाएंगे, लेकिन मैं इन्हें इस तरीके से पतला पतला काट रही हूँ। तो बिल्कुल इसी तरीके से जितने भी आलू हैं पाँच पाँच छः छः हम लेते जाएंगे और इस तरीके से काटते जाएंगे। अच्छा, आलू मैंने यहाँ पर तीन लिए हैं मीडियम साइज़ के। आप अपनी फैमिली के लिए जितनी भी बड़ी आपकी फैमिली है उस हिसाब से आप आलू लीजिए, आप बड़े साइज़ के भी आलू ले सकते हैं। यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, इसे दो तीन बार अच्छे से धो लेंगे। उसके बाद छलनी में या किसी कपड़े पर इन्हें फैला देंगे। दस मिनट के लिए इसे पंखे के नीचे रखेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा पानी है इसका वो निकल जाए। तब तक हम बाकी की चीज़ें फ्राई करेंगे। यहाँ पर तेल को हमने मीडियम गरम किया हुआ है। मीडियम गरम तेल में हम मूंगफली को फ्राई करेंगे। ध्यान रखिएगा कि जो पीनट्स होते हैं, जो मूंगफली है, उसे मीडियम ऑयल में ही फ्राई करें ताकि ये अंदर तक अच्छे से सिक जाए। बीच-बीच में हम इसे चलाते रहेंगे। जैसे ही इनका कलर जो है वो गोल्डन हो जाएगा, इसमें लगभग लगभग आठ से दस मिनट का टाइम लगेगा अच्छे से इन्हें सिकने में। उसके बाद हम इन्हें इस तरीके से बाहर निकाल देंगे और साइड में रख देंगे। जितनी मर्ज़ी उतने आप पीनट्स ले सकते हैं, ये टोटली आपका चॉइस है। अब इसके बाद में फ्लेम को हम एकदम कम कर देंगे, लो कर देंगे और दो से तीन मिनट के बाद हम इसमें डाल देंगे नारियल। एकदम गरम-गरम तेल में नारियल डालेंगे तो वो जलने लग जाएंगे। ये ड्राई वाला कोकोनट है, इसे मैंने पतला-पतला काट लिया है। जैसे ये हल्का सुनहरा हो जाएगा उसके बाद हम इसे बाहर निकाल देंगे। इसे सिकने में मुश्किल से एक मिनट भी नहीं लगता है, इसीलिए गरम-गरम तेल में मत डालिएगा वरना ये पूरे जल जाएंगे, टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। नारियल अगेन जितना आपको पसंद है, जितना आपको चाहिए आप उतना ले सकते हैं। इसे भी अब हम निकाल देंगे बाहर। इसी तरीके से एक एक करके हम सारी चीज़ों को फ्राई करेंगे। अब यहाँ पर मैंने ले लिए हैं काजू और किशमिश, आप चाहें तो बादाम भी इसमें ले सकते हैं। अब यहाँ पर काजू और किशमिश को फ्राई होने में तीस चालीस सेकेंड बस इतना ही लगेगा और इन्हें हम लगातार चलाते रहेंगे। किशमिश फूल जाएगी, तैर कर एकदम ऊपर तक आ जाएगी, कलर भी चेंज हो जाएगा और जो काजू है उसका भी कलर हल्का सुनहरा हो जाएगा। आप तेल के टेम्परेचर का बस ध्यान रखिएगा। काजू, नारियल ये सब हमें लो फ्लेम पर बनाने हैं और जो पीनट्स हैं वो हमें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। चलिए ये हो गया है, इसे भी हम रख देंगे साइड में और इसके बाद हम यहाँ पर ले लेंगे करी पत्ता और हरी मिर्ची। बहुत सारा करी पत्ता और हरी मिर्ची हम लेकर 10-15 सेकंड के लिए हम इसे फ्राई करेंगे और उसके बाद इसे भी फटाफट बाहर निकाल देंगे। जो हरी मिर्ची है उसमें चीरा लगाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, वरना वो फट जाएगी और तेल आपके ऊपर आ सकता है। तो हरी मिर्ची को चीरा लगाएं, उसके बाद ही उसे फ्राई करें। तो इस तरीके से हमने करी पत्ता, हरी मिर्ची भी बाहर निकाल दिया है। अब हम फ्लेम को करेंगे हाई पर। 10-15 मिनट हो चुके हैं और यहाँ पर आलू के जो लच्छे हैं उनका भी एक्स्ट्रा पानी जो है वो निकल गया है। तो यहाँ पर हम उन्हें धीरे धीरे करके फ्राई करेंगे हाई फ्लेम पर। जब भी हम आलू के लच्छे डाल देंगे कढ़ाई में तो बहुत सारे बबल्स एक साथ आएंगे। इसका मतलब जो पानी है उनका वो सूख रहा है। जैसे ही उनका ये गोल्डन कलर आ जाएगा, बबल्स पूरे ख़त्म हो जाएंगे, उसके बाद हम इन लच्छों को बाहर निकाल देंगे। इसी तरीके से दो बैचेस में मैंने ये आलू जो हैं उन्हें फ्राई किया है। थोड़ा सा दूर रहकर ही करें, बबल्स हालांकि आपके ऊपर नहीं आते हैं, वो कढ़ाई में ही रहते हैं, बट स्टिल आप थोड़ा सा ध्यान रखें। जैसे ही बबल्स ख़त्म हो जाएंगे इनका बढ़िया गोल्डन सा कलर आ जाएगा। इसका मतलब ये है कि आलू बढ़िया क्रिस्पी हो गए हैं और अच्छे से फ्राई हो गए हैं। इस पॉइंट पर हम इन्हें बाहर निकाल देंगे और इन्हें ऐसे ही छलनी में रहने दीजिए, टिश्यू में ना निकालिए, वरना इनकी जो क्रिस्पीनेस है वो ख़त्म हो जाएगी। अब हमें फ्लेम को एकदम लो पर कर देना है। तेल को हमें थोड़ा सा ठंडा करना है, चाहे तो गैस भी बंद कर सकते हैं थोड़ी देर के लिए। उसके बाद हम इसमें साबूदाना डालेंगे। ये मोटा वाला साबूदाना है जिसे फ्राई किया जाता है। व्रत का टाइम है, मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। इसे एकदम धीमी आंच पर हमें फ्राई करना होता है। धीरे धीरे करके ये एकदम फूल जाता है, तेल के एकदम ऊपर तक आ जाता है, तैरने लग जाता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये फ्राई हो गया है। इसका कलर चेंज होगा। धीमी धीमी आंच पे कम से कम 10 से 12 मिनट लगेंगे इन्हें फ्राई होने में। जैसे ही इनका इस तरीके का कलर आए उसके बाद ही आप इसे बाहर निकालें। अगर ये अच्छे से नहीं सिकेगा तो ये दांतों में लगेगा, आपको चोट लग सकती है, इसीलिए इनको आपको अच्छे से ही सेकना है। तो देखिए सारी तैयारियां हमारी हो गई हैं। परात में साबूदाना और यहाँ पर हमने आलू के लच्छे रखे हुए हैं, बाकी चीज़ें भी हम इसमें ही मिक्स कर देते हैं। यहाँ हमने डाल दिए पीनट्स और नारियल, इसके साथ ही काजू, किशमिश, करी पत्ता, ये सारी चीज़ें भी हमने इसमें डाल दी है। अब क्योंकि व्रत के लिए बना रहे हैं तो यहाँ पर जा रहा है सेंधा नमक, इसके साथ ही काली मिर्ची का पाउडर एक चम्मच मैंने डाल दिया है। अगर आपको इसमें मिठास चाहिए तो आप पिसी हुई चीनी एक चम्मच इसमें डाल सकते हैं, अदरवाइज़ मिठास के लिए मैंने यहाँ पर किशमिश का यूज़ किया हुआ है। सारी चीज़ों को हम बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद आप इसे एयर टाइट कंटेनर में रखें, एक महीने तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। कैसी लगी है रेसिपी कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।